आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बैनर्जी। सबसे पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कहा, न्याय इतना महँगा न हो जाए कि आम आदमी की पहुँच से ही दूर हो जाए। प्रदेश की तीसरी मेट्रो सिटी बनेगा जबलपुर, मुख्यमंत्री ने की घोषणा। अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस पर एक अक्टूबर को अस्सी वर्ष से अधिक के मतदाताओं का उनके निवास पर ही किया जाएगा सम्मान। और क्रिकेट में ऑस्ट्रेलिया ने भारत को छियासठ रनों से हराया। अब समाचार विस्तार से। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कहा कि न्याय व्यवस्था से जुड़े लोग इस बात का खास ध्यान रखें कि न्याय पाना इतना महँगा ना हो जाए कि न्याय आम आदमी की पहुँच से ही दूर हो जाए। राष्ट्रपति कल जबलपुर में मध्यप्रदेश उच्च न्यायालय के नए भवन की आधारशिला रखने के बाद कार्यक्रम को संबोधित कर रही थीं। राष्ट्रपति ने न्याय पाने की प्रक्रिया को सहज और निःशुल्क बनाने के लिए संस्थाओं और वकीलों से आगे आने की अपील की। राष्ट्रपति ने देशभर की अदालतों में लंबित पड़े विचाराधीन कैदियों के विषय पर चिंता प्रकट करते हुए कहा कि अदालत, सरकार और पुलिस प्रशासन को इस समस्या के समाधान के लिए मिलकर प्रयास करना चाहिए। कार्यक्रम को राज्यपाल मंगूभाई पटेल, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और मध्यप्रदेश उच्च न्यायालय के चीफ जस्टिस रवि मलिमथ ने भी संबोधित किया। मध्यप्रदेश उच्च न्यायालय का नया भवन करीब 460 करोड़ रुपए की लागत से लगभग सवा लाख वर्ग मीटर क्षेत्र में बनाया जाएगा। भवन नौ मंजिला होगा और पहले चरण में इस भवन में इकतीस कोर्ट रूम बनाए जाएँगे। यहाँ हर मंजिल पर वकीलों और पक्षकारों के लिए सभी आधुनिक व्यवस्थाएँ होंगी। इससे पहले राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने इंदौर में कल INDIA स्मार्ट सिटीज पुरस्कार प्रतियोगिता आईएसएसी 2022 के चौथे संस्करण के विजेताओं को सम्मानित किया। पाँच राज्यों, केंद्र शासित प्रदेशों और इकतीस शहरों सहित सात भागीदार संगठनों को पुरस्कारों से सम्मानित किया गया। भारत के सबसे स्वच्छ शहर इंदौर को राष्ट्रीय स्मार्ट सिटी पुरस्कार सहित सात श्रेणियों में सम्मानित किया गया। स्वच्छता, जल, शहरी पर्यावरण श्रेणियों में भी इंदौर को नंबर वन स्थान मिला। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने जबलपुर शहर को हजार करोड़ रुपए के विकास कार्यों की सौगात दी। उन्होंने कहा कि जबलपुर विकास के नए आयाम स्थापित कर रहा है। मुख्यमंत्री ने 155 करोड़ रुपए की लागत से निर्मित किए गए फ्लाईओवर के लोकार्पण समारोह को संबोधित करते हुए ये बात कही। उन्होंने जबलपुर वासियों के लिए विकास के नए द्वार खोलते हुए कहा कि जबलपुर शहर में पाँच हजार करोड़ रुपए की लागत से 116 किलोमीटर के रिंग रोड निर्मित किए जाएँगे। जबलपुर में एक एक हजार एक सौ करोड़ की लागत से बनने वाले फ्लाईओवर से शहर की तस्वीर बदल जाएगी। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने कहा कि जबलपुर के विकास के कार्य निरंतर किए जा रहे हैं। जबलपुर में विकास कार्यों के लिए राशि की कमी नहीं आने दी जाएगी। जबलपुर को इंदौर और भोपाल के बाद मेट्रो सिटी के रूप में विकसित किया जाएगा। यहां मेट्रो का जाल बिछाया जाएगा, जो इसके विकास में अहम भूमिका निभाएगा। विश्व पर्यटन दिवस के अवसर पर पर्यटन मंत्रालय की बेस्ट टूरिज्म विलेज प्रतियोगिता में मध्यप्रदेश ने फिर शीर्ष स्थान हासिल किया है। प्रदेश के ग्राम मंडला और खोखरा 2023 के सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव के रूप में चुने गए हैं। नईदिल्ली के भारत मंडपम कन्वेंशन सेंटर में पर्यटन मंत्रालय द्वारा आयोजित सम्मान समारोह में पन्ना के मंडला ग्राम को स्वर्ण श्रेणी और सीधी के खोखरा ग्राम को कांस्य श्रेणी में सम्मानित किया गया। प्रमुख सचिव पर्यटन और संस्कृति एवं प्रबंध संचालक टूरिज्म बोर्ड श्री शिवशेखर शुक्ला ने हर्ष जताते हुए ग्रामीण परियोजना विकास में प्रयासरत सभी अधिकारियों और सहभागी संस्थाओं को इसके लिए बधाई दी है।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news भोपाल पेज पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot com पर या ए I R news app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद बुलेटिन में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। एक अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस है। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी मध्यप्रदेश अनुपम राजन ने बताया कि इस अवसर पर जिलों में जिला निर्वाचन अधिकारी, निर्वाचक रजिस्ट्रीकरण अधिकारी और बूथ लेवल ऑफिसर अपने अपने क्षेत्र के 80 वर्ष से अधिक आयु के मतदाताओं को उनके निवास स्थान पर ही सम्मानित करेंगे। श्री राजन ने कहा कि भोपाल में आरसीपीवी नरोन्हा प्रशासन अकादमी में 80 वर्ष से अधिक उम्र के मतदाताओं का सम्मान समारोह आयोजित किया गया है। इसमें भोपाल के 80 वर्ष से अधिक उम्र के स्थानीय मतदाताओं को सम्मान आमंत्रित कर ससम्मान आमंत्रित कर उनका अभिनंदन किया जाएगा। चीन के हांगचो में एशियाई खेलों में भारत ने अब तक शानदार प्रदर्शन करते हुए कल कुल सात पदक जीते। निशानेबाजी में भारत ने दो स्वर्ण, दो रजत और दो कांस्य पदक हासिल किए। सिफत कौर समरा ने महिलाओं की 50 मीटर राइफल थ्री पोजीशन व्यक्तिगत स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता। इसी प्रतियोगिता में आशी ने कांस्य पदक हासिल किया। भारतीय टीम ने 50 मीटर थ्री पोजीशन की टीम स्पर्धा में चांदी का तमगा हासिल किया। इससे पहले 25 मीटर पिस्टल टीम स्पर्धा में मनु भाकर, ईशा सिंह और रिदम सांगवान की टीम ने स्वर्ण पदक जीता था। पांच स्वर्ण, सात रजत और दस कांस्य सहित कुल बाईस पदकों के साथ भारत पदक तालिका में छठे स्थान पर है। इसी के साथ मध्यप्रदेश के खिलाड़ियों ने तीन स्वर्ण, तीन रजत और तीन कांस्य सहित नौ पदक जीते हैं। मध्यप्रदेश का ये एशियन गेम्स में अब तक का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन है।
बात क्रिकेट की, ऑस्ट्रेलिया ने राजकोट में तीसरा और अंतिम एक दिवसीय क्रिकेट मैच छियासठ रनों से जीत लिया है। भारत ने दो एक से श्रृंखला अपने नाम कर ली है। अंतिम एक दिवसीय मैच जीतकर ऑस्ट्रेलिया श्रृंखला के सभी मैच गंवाने से बच गया। गुजरात के सौराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन स्टेडियम में हुए मुकाबले में ऑस्ट्रेलिया ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी कर विशाल स्कोर खड़ा किया और तीन सौ तिरपन रन के विशाल लक्ष्य का पीछा करने उतरी भारतीय टीम को उनचास ओवर और चार गेंद में दो सौ छियासी रन पर ही रोक दिया। तीन मैचों की श्रृंखला के पहले दोनों मुकाबले जीतकर भारत ने दो एक से ये श्रृंखला जीत ली। आज गणेशोत्सव का अंतिम दिन अनंत चतुर्दशी है। घरों, मंदिरों और पंडालों में विशेष पूजा अर्चना का दौर जारी है। इसी के साथ सभी जगहों पर गणेश प्रतिमाओं के विसर्जन की विशेष व्यवस्था की गई है। वहीं आज ईद ए मिलाद भी मनाया जा रहा है। ईद ए मिलाद पैगंबर मोहम्मद के जन्म दिवस के रूप में मनाई जाती है। दोनों ही त्योहारों के लिए प्रशासन ने कानून व्यवस्था के मद्देनजर पुख्ता इंतजाम किए हैं। मुख्य झांकी समारोह प्रदेश के इंदौर में परंपरागत रूप से निकाले जाने की तैयारियां की गई हैं। यहां चल समारोह को देखने दूर दूर से लोग पहुंचते हैं। वहीं खंडवा में अनंत चतुर्दशी के दिन इस वर्ष भी सुंदर आकर्षक झांकियों का कारवां निकलेगा। प्रदेश के अन्य शहरों में भी रंगारंग और आकर्षक झांकियां निकाली जाएंगी। अब कुछ समाचार संक्षेप में। JANSAMPARK और लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी मंत्री राजेंद्र शुक्ल 28 सितंबर यानी आज रीवा प्रवास पर रहेंगे। वे भारतीय रेडक्रॉस सोसाइटी रीवा के द्वितीय तल में नवनिर्मित ब्लड बैंक, सेपरेशन यूनिट और डायलिसिस यूनिट का लोकार्पण करेंगे। अशोकनगर कलेक्टर की अध्यक्षता में सितंबर में सेवानिवृत्त होने वाले शासकीय सेवकों का सम्मान समारोह आज कलेक्ट्रेट सभाकक्ष में किया जाएगा। मेरी माटी मेरा देश अभियान के दूसरे चरण के अंतर्गत आगरमालवा जिले में अमृत कलश यात्रा का आयोजन होगा। द्वितीय चरण अंतर्गत 30 सितंबर तक स्थानीय स्तर पर गांव और वार्ड स्तर पर मिट्टी का संग्रहण होगा। जल संसाधन मंत्री तुलसीराम सिलावट मांगलिया में आज रेलवे ओवरब्रिज निर्माण कार्य का भूमि पूजन करेंगे। इंदौर उज्जैन रेलवे सेक्शन में मांगलिया के पास मुख्य जिला मार्ग पर रेलवे समपार क्रमांक 45 पर लगभग 35 करोड़ रुपए लागत से रेलवे ओवरब्रिज का निर्माण किया जा रहा है। मुख्यमंत्री तीर्थ दर्शन योजना के तहत जगन्नाथपुरी यात्रा के लिए चयनित डिंडौरी जिले के चौरानवे तीर्थयात्रियों को लेकर बस जबलपुर के लिए रवाना हुई। भोपाल में 30 सितंबर को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की उपस्थिति में मेट्रो ट्रेन का ट्रायल रन किया जाएगा और महिला एवं बाल विकास हटा द्वारा हटा महाविद्यालय में कल पोषण क्विज प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कहा, न्याय इतना महंगा न हो जाए कि आम आदमी की पहुंच से ही दूर हो जाए। प्रदेश की तीसरी मेट्रो सिटी बनेगा जबलपुर, मुख्यमंत्री ने की घोषणा। अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस पर एक अक्टूबर को 80 वर्ष से अधिक के मतदाताओं का निवास पर ही किया जाएगा सम्मान। और क्रिकेट में ऑस्ट्रेलिया ने भारत को छियासठ रनों से हराया। बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। अनुमति दीजिए, नमस्कार।